नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अग्निवीर बहाली प्रक्रिया में बदलाव, पहले होगी लिखित परीक्षा। सेना ने अग्निवीर भर्ती प्रक्रिया में बदलाव किया है। अब ऑनलाइन लिखित परीक्षा पहले होगी, इसके बाद शारीरिक दक्षता की जांच होगी, फिर मेडिकल की जांच के बाद चयनित अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण केंद्र भेजा जाएगा। अभ्यर्थियों को ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर देना होगा। हालांकि कितने प्रश्नों का उत्तर कितने समय में देना होगा, यह अधिसूचना जारी होने के बाद ही स्पष्ट हो सकेगा। बता दें, यह बदलाव आगामी बहाली फरवरी 2023 से लागू होगा। इससे स्थानीय भर्ती बोर्ड ने जिला प्रशासन को भी अवगत कराया है। 10 फरवरी को आगामी बहाली के लिए अधिसूचना जारी होगी। पांच श्रेणियों में मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, बेतिया, शिवहर, सीतामढ़ी, दरभंगा, मधुबनी और समस्तीपुर के साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष तक के युवा सेना के आधिकारिक website join Indian army dot N I C dot in पर आवेदन कर सकते हैं। Ranchi में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख और मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि Jharkhand के लगभग सभी जिलों में तापमान सामान्य से अधिक दिख रहा है। यह पश्चिमी विक्षोभ का ही असर है। उन्होंने बताया कि राजस्थान में जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ था वह अब पंजाब पहुंच गया है। पश्चिमी विक्षोभ की वजह से ठंडी हवाएं इधर नहीं आ पा रही है, इसीलिए तापमान सामान्य से ज़्यादा हो गया है। पाकिस्तान उससे सटे अफगानिस्तान में पश्चिमी विक्षोभ के असर से एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन तैयार हुआ है, जो समुद्र तल से 3.1 किलोमीटर से लेकर 7.6 किलोमीटर तक स्थित है। वहीं पंजाब में साइक्लोनिक सक्रिय है, जो समुद्र तल से करीब डेढ़ किलोमीटर ऊपर है। इसका असर Jharkhand के मौसम पर भी पड़ रहा है। चाईबासा में नक्सलियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन में आईडी से सीआरपीएफ का अधिकारी घायल। पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे सर्च ऑपरेशन में मुफस्सिल थाना क्षेत्र अंतर्गत पंडवावीर पंचायत के अंजबेड़ा में सर्च ऑपरेशन के दौरान आईडी विस्फोट हुआ है। इस विस्फोट में एक बटालियन के एक सब इंस्पेक्टर घायल हो गए हैं। उन्हें बेहतर इलाज के लिए हेलीकॉप्टर से Ranchi भेजा गया है। बता दें, पिछले कुछ दिनों में चाईबासा में लगातार आईडी विस्फोट हो रहे हैं। कोल्हान क्षेत्र में भाकपा माओवादी नक्सलियों की बड़ी संख्या में उपस्थिति होकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की सूचना के सत्यापन के लिए अहले सुबह से चाईबासा पुलिस, कोबरा 209 बीएन, 203 बीएन, Jharkhand जगुआर और सीआरपीएफ 60 बीएन, एक सौ चौहत्तर बीएन, एक सौ संतानवे बीएन की टीम एक संयुक्त अभियान दल गठित कर अभियान संचालित किया जा रहा है।
Ranchi में 26 जनवरी से प्रीपेड मोड में काम करने लगेंगे स्मार्ट मीटर। राजधानी में 26 जनवरी से स्मार्ट मीटर प्रीपेड मोड में काम करना शुरू कर देंगे। पहले चरण में पायलट प्रोजेक्ट के तहत लगाए गए एक हज़ार मीटरों से जुड़े उपभोक्ताओं को ही यह सुविधा मिलेगी। बाद में धीरे धीरे अन्य बिजली उपभोक्ता इससे जुड़ते चले जाएंगे। बता दें, जेबीवीएनएल आईटी सेल में मीटर का डेटा सैंपल सर्वे रिपोर्ट सही पाए जाने के बाद से ही इस दिशा में प्रयास चल रहे थे। Ranchi के अशोकनगर, डोरंडा, कोकर, आरएमसीएच, अपर बाजार मेन रोड, कांके रोड सहित अन्य क्षेत्रों में कुल बारह सौ सत्ताईस स्मार्ट मीटरों को पायलट प्रोजेक्ट के तहत लगाए गए थे। ऐसे में यह सभी उपभोक्ता अब रिचार्ज के बाद ही बिजली का उपयोग कर सकेंगे। वोटर्स की भागीदारी के बिना लोकतंत्र की कल्पना अधूरी। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के मौके पर Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने पहली बार वोटर्स लिस्ट में शामिल युवा वोटर्स समेत राज्य के सभी वोटर्स को बधाई दी है। कहा है कि आज ही के दिन 25 जनवरी 1950 को भारत के निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी। आयोग के स्थापना दिवस के अवसर पर वर्ष 2011 से इस दिन को मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है और सभी मतदान केंद्र पर आयोजित होने वाले मतदाता दिवस कार्यक्रम के माध्यम से वोटर्स को उनके मताधिकार के प्रति जागरूक किया जाता है। राज्यपाल ने कहा है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस लोकतंत्र में वोटर्स के महत्व को भी दर्शाता है। उन्होंने कहा है कि वोटर्स की भागीदारी के बिना लोकतंत्र की कल्पना अधूरी है। विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र होने के नाते भारत में वोटर्स को जागरूक करने और चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने में इस दिशा का विशेष महत्व है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान और ओबीसी आरक्षण मुद्दे पर बाबूलाल ने सरकार को घेरा। देवघर स्थित मैहर गार्डन में आयोजित दो दिवसीय भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक के समापन सत्र में भाजपा विधायक दल के नेता सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस और ओबीसी का आरक्षण को लेकर Hemant सरकार की मंशा साफ नहीं है। इसे लागू करना राज्य सरकार के अधिकार क्षेत्र में था, लेकिन राज्य सरकार ने अपनी अकर्मण्यता के कारण इसे केंद्र सरकार के पाले में डाल दिया। उन्होंने कहा है कि भाजपा के शासनकाल के दौरान सर्वदलीय बैठक में अंतिम सर्वे राइट्स में दर्ज खतियानी लोगों को स्थानीय मानने की कोशिश की गई थी, लेकिन हाई कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया था। वर्तमान राज्य सरकार भी सर्वदलीय बैठक बुलाकर इस पर निर्णय ले सकती थी और उस समय के कानून में क्या कमी थी उसे दूर करती तो शायद उसे हाई कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती थी। सरायकेला के नन्हे जगन्नाथ को याद है संविधान की प्रस्तावना। गणतंत्र दिवस के मौके पर सरायकेला खरसावां जिला अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय संजय के दूसरी कक्षा के छात्र जगन्नाथ महतो को Ranchi में झालसा की ओर से सम्मानित किया जाएगा। पिछले दिनों आयोजित संविधान सप्ताह के दौरान विभिन्न कार्यक्रमों एवं प्रतियोगिताओं में बेहतर प्रदर्शन के लिए छात्र छात्राओं का श्रेष्ठ बाल एवं बालिकाओं को जिला से लेकर राज्य स्तर पर सम्मानित किया जाएगा। सरायकेला के प्राथमिक विद्यालय संजय के दूसरी कक्षा के छात्र जगन्नाथ महतो का राज्य स्तरीय पर श्रेष्ठ बाल पुरस्कार के लिए चयन किया जाएगा।
बता दें, Ranchi के जेबीएम श्यामली की दसवीं कक्षा की छात्रा पारुल का राज्य स्तर पर श्रेष्ठ बालिका पुरस्कार के लिए चयन हुआ है। इन दोनों को झालसा की ओर से पुरस्कृत किया जाएगा। 26 जनवरी को बाबा वैद्यनाथ को चढ़ेगा तिलक। बसंत पंचमी के दिन बाबा भोलेनाथ का तिलक होगा तथा 18 फरवरी को महाशिवरात्रि के दिन बाबा भोलेनाथ की शादी होगी। इस अवसर पर बाबा की चतुष्प्रहर पूजा की जाएगी। इस दौरान विग्रह पर सिंदूर अर्पित की जाएगी। परंपरा के अनुसार तिलक पूजा में शामिल होने के लिए मिथिलांचल से काफ़ी संख्या में तिलकहरू का आना जारी है। अब तक करीब पौने दो लाख भक्तों का देवघर में आगमन हो चुका है। ये लोग शहर के अलग अलग जगहों में अपने परिजनों के साथ डेरा जमाए हुए हैं। दिन और रात में सभी दलों का सामूहिक तौर पर भोजन बनाते देखा जा सकता है। वहीं रात में आवासन स्थल पर तिलकहरू ढोल और करताल की थाप पर भजन कीर्तन भी कर रहे हैं। dumka वासियों को cm Hemant की सौगात। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गणतंत्र दिवस से पूर्व dumka वासियों को कन्वेंशन सेंटर की सौगात दी है। साथ ही दस अरब पंचानवे करोड़ साठ लाख संतावन हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये की लागत से एक सौ दस योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। इस मौके पर सीएम ने कहा है कि सरकार की योजनाएँ धरातल पर उतरे, योजनाओं का क्रियान्वयन तीव्र गति से हो, योजनाएँ ससमय पूरी हो, इसलिए योजनाओं की लगातार निगरानी जारी है। इसी कड़ी में खुद जिले में जाकर मुख्यालय और जिले के अधिकारियों के साथ बैठक कर योजनाओं की जमीनी हकीकत की जानकारी ली जा रही है। इस मौके पर सीएम ने लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण और 103 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र प्रदान किया है। 27 जनवरी को जेएससीए स्टेडियम में होगा मुकाबला। भारत और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम Ranchi पहुंच गई है। दोनों देशों के बीच होने वाले टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला यहां खेला जाएगा। मुकाबला 27 जनवरी को है। दोनों ही टीम Ranchi एयरपोर्ट से होटल के लिए रवाना हो गई। होटल रेडिसन ब्लू में इनके ठहरने का इंतजाम किया गया है। बता दें, क्रिकेट टीम के आगमन को लेकर Ranchi एयरपोर्ट पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। जेएससीए के अधिकारी उन्हें रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद थे। धन्यवाद।